Good morning all of you. Previous class में हमने एक्टिव सेंटेंस को पैसिव सेंटेंस में चेंज करने के इंपॉर्टेंट रूल्स को स्टडी किया था। एंड आई होप आपने हॉलीडे होमवर्क में जो एक्टिव के जो सेंटेंस दिए थे आपको पैसिव में चेंज करने के लिए, उनमें आपने करेक्शन भी किया होगा एंड आपको ये टॉपिक एक्टिव एंड पैसिव आपको समझ में भी आया होगा। एंड अब हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, verbs having two object objects. ऐसे सेंटेंस का पैसिव बनाना जिनमें टू ऑब्जेक्ट्स होते हैं। स्टूडेंट्स, जिस सेंटेंस में हमें टू ऑब्जेक्ट मिलेंगे उसमें वन ऑब्जेक्ट होगा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहलाएगा एंड जो सेकंड होगा उसको डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहेंगे, यानी इनडायरेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। हमारा फर्स्ट सेंटेंस है Raman gave me a book. First देखो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता क्या है एंड अपना एग्जाम्पल है Raman gave me a book. अब देखो इस सेंटेंस में वर्ब क्या है, एक्शन क्या है, गेव, जो गिव की सेकंड फॉर्म है। एक्शन क्या हो रही है यहाँ पे, गिव, एंड इस एक्शन को करने वाला कौन है, रमन। देन यहाँ पे रमन हो जाएगा subject and give is verb and Raman give कर रहा है, दे रहा है क्या, ए बुक, ए बुक को दे रहा है, तो ये क्या थिंग, तो ये क्या हो जाएगा, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। एंड किसको दे रहा है, मुझे, देन ये हो जाएगा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। ओके, देन इसका पैसिव में इसको कैसे चेंज करेंगे, सेम वही रूल रहेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमारा रूल फर्स्ट रूल क्या होता है एक्टिव को पैसिव में चेंज करने का। एक्टिव को पैसिव में चेंज करने का हमारा रूल क्या था, फर्स्ट रूल क्या था, change object into subject. Then हम क्या करेंगे, इस, जिस सेंटेंस में हमें टू ऑब्जेक्ट मिलेंगे उस सेंटेंस को हम टू वे में चेंज कर सकते हैं, उसका पैसिव टू वे में चेंज होता है। जैसे Raman is subject, give verb, me object and a book is also object. And first होता है कि हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को हम किसमें चेंज करें, सब्जेक्ट में चेंज करें। या फिर एक सेकंड मेथड होता है कि इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को हम किसमें चेंज करें, पहले सब्जेक्ट में चेंज करें। दोनों मेथड से आप इसको कर सकते हैं एंड ये राइट होगा। जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल हम करते हैं कि फर्स्ट एग्जाम्पल में हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को हम क्या लेते हैं, सब्जेक्ट में चेंज करते हैं। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्या है, मी। अब मी का जब हम सब्जेक्ट में चेंज करेंगे तो हमारा क्या होगा, मी को जब हम सब्जेक्ट में चेंज करेंगे तो उसका सब्जेक्टिव केस होगा, क्या आएगा, मी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है, आई। देन आई, सेंटेंस कौन सा है, पास्ट सिंपल। पास्ट आई के साथ हम कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे, was. And after third form of the verb, give की थर्ड फॉर्म क्या होगी, second form is give and third form क्या है, गिवन। देन यहाँ पे लिखेंगे गिवन। उसके बाद हम क्या करेंगे, नेक्स्ट इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, यहाँ पे इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को पहले हमने सब्जेक्ट में चेंज कर दिया एंड हमने उसके अकॉर्डिंग हमने हेल्पिंग वर्ब यूज की टेंस के अकॉर्डिंग। उसके बाद थर्ड में हमने, अ, थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब का यूज किया। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बचा है ए बुक, तो ए बुक को वहाँ पे एज इट इज लिखेंगे एंड उसके बाद जो सब्जेक्ट है हमारा, सब्जेक्ट क्या है, रमन, रमन को क्या बनाएँगे, ऑब्जेक्ट बाय के साथ यूज करते हुए हम उसको बना देंगे object of the passive sentence. Okay, and इसी सेंटेंस को हम सेकंड मेथड से भी चेंज कर सकते हैं। वो क्या है कि हम वहाँ पे डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को हम पहले किसमें चेंज कर देंगे, सब्जेक्ट में। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को हम किसमें चेंज कर देंगे, subject of the passive sentence. Then a book, use helping verb according to tense, was and after third form of the verb given and direct object को हमने सब्जेक्ट बना दिया। फिर इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो हमारा मी बचा है उसका हम क्या करेंगे, उसको हम जो हमारा थर्ड फॉर्म के बाद जो हमारा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट बचा है मी, उसका क्या करेंगे, उसको हम टू के साथ यूज करते हुए, टू के साथ यूज करते हुए आफ्टर द वर्ब लिखेंगे। वर्ब के बाद में हम टू का यूज करते हुए उसको एज इट इज लिखेंगे एंड आफ्टर हम क्या करेंगे, बाय प्लस डूअर, बाय के साथ हम सब्जेक्ट है हमारा उसको पैसिव में लिखेंगे, जो सब्जेक्ट कौन है, रमन। ओके, अब आपको इसमें नोट करना है, क्या नोट करना है, transitive verbs having two objects can have two passive. In transitive देखो हेल्पिंग वर्ब होते हैं उसमें उसके टू टाइप्स होते हैं, ये मैंने आपको समझाया। हेल्पिंग वर्ब, वर्ब के टू टाइप्स में वर्ब को डिवाइड किया जाता है, helping verb and main verb. Helping verb कौन कौन सी होती है, is, are, am, has, have, ये, एंड सेकंड कौन सी होती है, main verb. And main verb होती है मुख्य क्रिया, उसके भी टू टाइप्स होते हैं। फर्स्ट इज ट्रांजिटिव जिसको हम बोलते हैं सकर्मक क्रिया, एंड सेकंड इंट्रांजिटिव जिसमें इन-, इंट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है, जिसमें ऑब्जेक्ट होता है उसको हम बोलते हैं सकर्मक क्रिया या ट्रांजिटिव वर्ब, जिसमें हमारा ऑब्जेक्ट नहीं होता उसको हम बोलते हैं इंट्रांजिटिव। एंड आपको ध्यान रखना है स्टूडेंट्स कि हम ओनली उसी वर्ब का, उसी वर्ब को हम पैसिव में चेंज कर सकते हैं जो वर्ब ट्रांजिटिव हो, यानी जिस वर्ब के बाद में हमें ऑब्जेक्ट मिले उसी वर्ब का हम पैसिव बना सकते हैं, जिस वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट नहीं हो उसका पैसिव नहीं बनेगा। देन यहाँ देन आपको नोट करना है transitive verbs having two objects, transitive verbs जिसमें टू ऑब्जेक्ट्स होते हैं कैन हैव टू, यहाँ पे राइट क्या है T W O two. Transitive verbs जिसमें टू ऑब्जेक्ट होते हैं उन ट्रांजिटिव वर्ब का पैसिव हम टू वे में बना सकते हैं, but verbs explain and suggest can not have two passive, but only explain, explain word verb and suggest जिस सेंटेंस में ये वर्ब हो उनका हम पैसिव टू वे में नहीं ओनली वन वे में बनाया जाता है। जैसे they explain the problem to the children, इस सेंटेंस को हम पैसिव में चेंज करेंगे, देन हम क्या करेंगे, They explained the problem to the children. इस सेंटेंस का जब हम पैसिव बनाएँगे देन हम क्या करेंगे, इसमें हमारा सब्जेक्ट क्या है? दे, एंड वर्ब क्या है? एक्सप्लेन्ड। एंड किसको एक्सप्लेन किया जा रहा है? द प्रॉब्लम। एंड किसके सामने? टू द चिल्ड्रन, बच्चों के सामने। देन यहाँ पे क्या है? टू ऑब्जेक्ट है, वन क्या है? The problem and second is the children. Then यहाँ हम, यहाँ पे हम जो हमारा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है उसका, उसको चेंज नहीं करेंगे, जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है द प्रॉब्लम्स उसका हम सब्जेक्ट बनाएँगे, यानी मेन वर्ब के जस्ट बाद जो ऑब्जेक्ट होता है उसको हम क्या बनाएँगे? सब्जेक्ट। तो हमारा क्या हो जाएगा? पहले द प्रॉब्लम, उसके बाद सेंटेंस कौन सा है? पास्ट सिंपल, देन हम यूज करेंगे वॉज, उसके बाद third form of the verb explained, and उसके बाद एज इट इज जो हमारा, उसके बाद जो नेक्स्ट क्या रह गया, next part to the children, उनको हम एज इट इज पैसिव में लिखेंगे to the children. One next example क्या है? They suggested a meeting place to us. <clears throat> इसमें सब्जेक्ट क्या है? दे, एंड वर्ब क्या है? सजेस्टेड, ए मीटिंग प्लेस। अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या हो गया? Meeting place and to us. Then suggest और एक्सप्लेन में हमें ध्यान रखना है कि इनके बाद जस्ट जो वर्ब आएगी उसको हम पहले सब्जेक्ट में चेंज करेंगे। जैसे यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या था हमारा? ए मीटिंग प्लेस, तो ए मीटिंग प्लेस को हम क्या बना देंगे? इस ऑब्जेक्ट को हम क्या बना देंगे? सब्जेक्ट। तो ए मीटिंग प्लेस, उसके बाद वर्ब कौन सा है? पास्ट सिंपल सेंटेंस कौन सा हमारा? पास्ट सिंपल सेंटेंस। देन हम यहाँ पे यूज करेंगे हेल्पिंग वर्ब वॉज। उसके बाद हमारा थर्ड क्या था? Use helping verb. Then helping verb हम कौन सा यूज करेंगे? थर्ड फॉर्म। तो सजेस्टेड का थर्ड फॉर्म क्या है? सजेस्ट का थर्ड फॉर्म क्या होता है? सजेस्टेड, एज इट इज लिखेंगे। एंड उसके बाद हमारा क्या पार्ट रहेगा? टू अस, टू अस को हम वर्ब के बाद लिखेंगे। Today's your homework is write it in your notebook.